नमस्कार दोस्तों, gry 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। ये है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। जैसा कि आप सबको पता ही है, हमारी जो टेस्ट सीरीज चल रही है rajasthan high court ldc के लिए, जो कि जीके की टेस्ट सीरीज चल रही है, जिसमें डेली 40 क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं और राजस्थान के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज है ये, और एग्जाम के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होने वाली हैं। तो आप सब जुड़ जाइए मेरे साथ और टेस्ट सीरीज को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? ये जो सेशन रहेगा वो आपको पता ही है, पिछले चार सेशन आ चुके हैं, ये पांचवा सेशन है जिसमें राजस्थान की भूगोल स्थिति के बारे में जानकारी है। आगे भी नेक्स्ट टॉपिक आ जाएगा हमारा, उस पर भी हम जो टेस्ट सीरीज चलेंगे वो टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज चलेगी कंप्लीट। कम से कम दस हज़ार क्वेश्चन करवाने की कोशिश रहेगी एग्जाम तक मेरी, तो देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? प्रवेश द्वार कहा जाता है भरतपुर को। राजस्थान का जो प्रवेश द्वार है वो भरतपुर को कहा जाता है। तो फर्स्ट का जो सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जल महलों की नगरी सबको पता ही है, जल महलों की नगरी किसे कहते हैं? जल महलों की नगरी कहा जाता है डीग को। किसे कहा जाता है? डीग को। जल महल सबसे ज्यादा कहाँ पर है? डीग के अंदर है। कहाँ पर है? डीग के अंदर। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राजस्थान का उत्तर तोतादी कहलाता है। उत्तर तोतादी कौन कहलाता है राजस्थान का? राजस्थान का उत्तर तोतादी कहलाता है गलताजी। क्या कहला जाता है? गलताजी कहलाता है। नेक्स्ट, राजस्थान के निम्न जिलों में से कौन से एक जिले की सीमा उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश से मिलती है? इन चार जिलों में से कौन से जिले की सीमा उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश दोनों से मिलती है, वो हमें बताना है। तो किसकी मिलती है? धौलपुर है जो उत्तर प्रदेश से भी लगती है और मध्य प्रदेश से भी इसकी सीमा लगती है। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राजस्थान राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले भारतीय राज्यों की संख्या, भारतीय राज्यों की संख्या कितनी है जो राजस्थान की सीमा को स्पर्श करते हैं? ऐसे कितने राज्य हैं? ऐसे राज्य हैं हमारे कितने दोस्तों? पांच राज्य हैं। कौन से? पांच राज्य हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से पहाड़ियां राजस्थान में विंध्यन पर्वत श्रेणियों का विस्तार है? कौन सी पहाड़ियों पर विंध्यन पर्वत श्रेणियों का विस्तार है वो हमें बताना है। तो कहां पर है? मुकुंदरा की पहाड़ियों पर विंध्यन श्रेणियों का विस्तार है। तो ये ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखी है, इनको सुमेलित करना है, वो कूट के द्वारा सही उत्तर का चयन करना है। एक तरफ जिले दे रखे हैं और दूसरी तरफ पर्वत दे रखी हैं। देखते हैं, जालोर के अंदर कौन से पर्वत है भाई? जालोर के अंदर इसमें से हो जाएगी जारोला। तो जालोर का जो हो जाएगा सेकंड, जालोर, जालोर जिले के अंदर पर्वतमाला है जारोला पर्वतमाला। जयपुर, जयपुर सबको पता ही है। बैराट, जयपुर, जयपुर में कौन सी पर्वतमाला है? बैराट पर्वतमाला। अलवर, अलवर की बात करें तो भानगढ़ और सीकर रघुनाथगढ़। तो जिसका जो सही आंसर हो जाएगा सेकंड, फर्स्ट, फोर्थ, थर्ड, ये थर्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थर्ड। तो ये ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भीलवाड़ा, अलवर, अजमेर राज्य के किस प्राकृतिक भूभाग के अंग है? अलवर, भीलवाड़ा, अलवर, भीलवाड़ा और अजमेरी किस प्राकृतिक भूभाग के अंग है? ये भूभाग के अंग है अरावली पर्वतीय क्षेत्र के। ये किसके अंग है? अरावली पर्वतीय क्षेत्र के अंग है भीलवाड़ा, अलवर और अज, अजमेर। नेक्स्ट, दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में बैठकर राजस्थान के किस भू आकृतिक प्रदेश की स्थलाकृति को देखा जा सकता है? कौन सी स्थलाकृति को देखा जा सकता है? ये देखा जा सकता है अरावली श्रृंखला प्रदेश के पर्वत में। कैसे? अरावली श्रृंखला के प्रदेश के पर्वत के रूप में देखा जा सकता है दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में बैठकर। नेक्स्ट, राजस्थान में विश्व के प्राचीनतम पर्वत पाए जाते हैं जो गोंडवाना लैंड के भाग है, उनका सही उपयुक्त नाम बताइए। जो राजस्थान में जो प्राचीनतम पर्वतमाला है और उसमें से जो गोंडवाना लैंड की जो भाग है उनका उपयुक्त नाम बताना है, तो वो कौन है? वो हो जाएगा अरावली पर्वतमाला। ये प्राचीनतम पर्वतमाला है और गोंडवाना लैंड की भी भाग है, तो ये ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्न मरुस्थलीय भाग में पाई जाने वाली वनस्पति नहीं है। इनमें से जो मरुस्थलीय भाग में पाई जाने वाली वनस्पति नहीं है, नहीं के बारे में पूछा है, कौन सी नहीं है वो हमें बताना है। तो देखते हैं, बेर, सेवण घास ये मरुस्थल में पाई जाती है, धनिया और मेथी मरुस्थल में नहीं होती भाई, बबूल फॉग होते हैं और कोई नहीं, तो ये ऑप्शन नहीं, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राज्य का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य किस भौतिक प्रदेश में स्थित है? सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन से भौतिक प्रदेश में स्थित है भाई, ये बताना है। तो ये है उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र में। कहां पर है? उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र में सबसे बड़ा, राजस्थान का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट, शेखावाटी प्रदेश में जल प्राप्ति के लिए बनाए गए कच्चे पक्के कुओं को कहा जाता है। जो शेखावाटी क्षेत्र के अंदर जल प्राप्ति के लिए जो बनाए जाते हैं कच्चे पक्के कुएं को, उनको क्या कहा जाता है? उनको कहा जाता है नाडा या जोहड़। क्या कहा जाता है? नाडा या जोहड़। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ए व बी दोनों। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक कारक कारण राजस्थान में मरुस्थलीकरण का नहीं है? राजस्थान में मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है वो हमें बताना है।
देखते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा। इसका हो जाएगा अतिचारण, ये मरुस्थलीकरण का कारण है। वनोन्मूलन मरुस्थलीकरण का कारण है। शहरीकरण ये नहीं है। अनुचित मृदा एवं जल प्रबंधन, ये तीनों मरुस्थलीकरण के कारण है। और सी ऑप्शन जो शहरीकरण है इसका मरुस्थल से कोई लेना देना नहीं है, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है शहरीकरण। नेक्स्ट, हर्ष की पहाड़ियां, हर्ष की पहाड़ियां, हर्ष की पहाड़ियां भाई कहाँ पर है? हर्ष की पहाड़ियां सीकर में है। कहाँ पर है? हर्ष की पहाड़ियां सीकर में है। नेक्स्ट, हिमालय एवं विंध्याचल पर्वत श्रृंखलाओं के बीच सबसे ऊंची चोटी है। हिमालय एवं विंध्याचल पर्वतमालाओं के बीच सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी गुरु शिखर। हिमालय व विंध्याचल पर्वतमाला के अंदर सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर। कहाँ पर है? माउंट आबू। माउंट आबू कहाँ पर है? सिरोही में। नेक्स्ट, लगभग सत्रह सौ कुछ फीट है इसकी ऊंचाई। नेक्स्ट, आंतरिक जल प्रवाह का उत्तर उदाहरण है। आंतरिक जल प्रवाह का उत्तम उदाहरण इसमें से कौन सा है वो बताना है। तो जल प्रवाह का उत्तम उदाहरण हो जाएगा सांबर। सांबर नदी है जो कि आंतरिक जल प्रवाह का एक उत्तम उदाहरण के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट, लाटी सीरीज क्षेत्र संबंधित है। जो लाटी सीरीज है वो क्षेत्र किससे संबंधित है? लाटी सीरीज क्षेत्र संबंधित है भूगर्भीय जल को चौड़ी पट्टियों से। लाटी सीरीज से तात्पर्य है भूगर्भीय जल एवं चौड़ी पट्टी से, तो ये ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, वायु घाटियां विंड गैप पाई जाती हैं। वायु घाटियां कहाँ पाई जाती है भाई? वायु घाटियां सबसे ज्यादा पाई जाती हैं अजमेर में। कहाँ पाई जाती हैं? अजमेर में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं है? इनमें से कौन सा दर्रा है जो अरावली पर्वतमाला में स्थित नहीं है वो हमें बताना है। तो कौन सा हो जाएगा? कछवाली अरावली पर्वतमाला में है, खेबर खेबर नहीं है, दिवेर है, हाथीगुड्डा है, ये तीनों अरावली पर्वतमाला में है। ये तीनों हो जाएंगे अरावली पर्वतमाला में। कछवाली, दिवेर और हाथीगुड़ा, ये तीनों अरावली पर्वतमाला में हो जाएंगे। और खेबर है जो कि अरावली पर्वतमाला में नहीं होगा, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन। नेक्स्ट, अरावली पर्वतमाला का सबसे कम विस्तार किस जिले में? सबसे कम विस्तार अरावली का किस जिले के अंदर है ये देखा जाए तो ये है सबसे कम अजमेर में। अजमेर में सबसे कम अरावली का विस्तार है। नेक्स्ट, मालखेत की पहाड़ियां। मालखेत की पहाड़ियां किस जिले में स्थित है? पहाड़ियों को कहा जाता है। मालखेत की पहाड़ियां किस जिले में है भाई? मालखेत की पहाड़ियां है अपने सीकर में। कहां पर है? सीकर में।
सीकर में स्थित पहाड़ी जिस पर प्रसिद्ध जीण माता का मंदिर है। सीकर में जो स्थित पहाड़ी है उस पर प्रसिद्ध जीण माता का जो मंदिर है वो स्थित है। वो कहाँ पर स्थित है? वो स्थित है अर्स में। कहाँ पर? सीकर में अर्स माता का मंदिर है, जो जीण माता का मंदिर है वहां पर अर्स की पहाड़ियों पर सीकर के अंदर। नेक्स्ट, मालानी पर्वत श्रृंखला स्थित है। मालानी जो पर्वत श्रृंखला है कहाँ पर स्थित है? मालानी पर्वत श्रृंखला स्थित है भाई जालोर व बालोतरा में। कहाँ पर है? जालोर एवं बालोतरा में मालानी पर्वत श्रृंखला स्थित है। नेक्स्ट, सबसे कम क्षेत्र में विस्तृत राजस्थान का कौन सा भू आकृतिक भाग है? सबसे कम क्षेत्र में विस्तृत कौन सा भू आकृतिक भाग है भाई राजस्थान का? तो इसका पूछा जाए तो दक्षिणी पूर्वी पठारी जो प्रदेश है वो राजस्थान का सबसे कम विस्तृत एवं भू आकार आकृतिक भाग है। नेक्स्ट, यदि अरावली की स्थिति दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व न होकर दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम हो तो मानसून में राजस्थान में क्या होगा? क्या होगा मानसून में? मानसून में होगा पश्चिमी राजस्थान में अधिक वर्षा होगी। पश्चिमी राजस्थान के अंदर अधिक वर्षा होगी। नेक्स्ट, पश्चिमी राजस्थान को अरावली पर्वतमाला से पृथक करने वाली समवर्षा रेखा है। जो पश्चिमी राजस्थान है वहां पर जो अरावली पर्वतमाला से जो वर्षा होती है उसकी समवर्षा रेखा कितनी है? उसकी समवर्षा रेखा हो जाएगी 50 सेंटीमीटर। 50 से 80 नॉर्मल रहती है तो 50 सेंटीमीटर हो जाएगी। नेक्स्ट, वनस्पति अवशेष एवं जीव अवशेष पाए जाने का अनूठा उदाहरण है। वनस्पति अवशेष और जीव अवशेष पाए जाने का अनूठा उदाहरण क्या है वो बताना है। तो वो हो जाएगा हमारा ओकलवुड फॉसिल पार्क में। कहाँ पर? ओकलवुड फॉसिल पार्क में। नेक्स्ट, पश्चिमी राजस्थान के आंतरिक जल प्रवाह, आंतरिक जल प्रवाह के बारे में बात की है जो शेखावटी प्रदेश से संबंधित भाग है। आंतरिक जल प्रवाह का जो शेखावटी प्रदेश से संबंधित है वो भाग कौन सा है? वो हो जाएगा चूरू, झुंझुनू, सीकर और उत्तरी नागौर, ये तीनों हो जाएंगे। तो उक्त सभी, ये तीनों सब हो जाएंगे। नेक्स्ट, राजस्थान के मरुस्थल के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? मरुस्थल के संबंध में इसमें से कौन सा कथन सत्य है वो बताना है। देखते हैं, तेज हवा से कटाव के कारण बंजर भूमि उपजाऊ भूमि में बदल जाती है, गलत। थार के मरुस्थल में पर्याप्त वर्षा होती है, गलत। थार के मरुस्थल में वर्षा कम होती है। राजस्थान के अधिकांश मरुस्थलीय भाग की भूमि रेत से ढकी होती है, बिल्कुल सही। मरुस्थल के ऊंचे टीले वाले क्षेत्रों में घने वन होते हैं, गलत। तो सी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा, सत्य कथन है ये। नेक्स्ट, महान भारतीय मरुस्थल फैला हुआ है। महान भारतीय मरुस्थल फैला हुआ है कहाँ पर? ये फैला हुआ है पाकिस्तान की सीमा के सहारे कच्छ की खाड़ी से पंजाब तक। जो महान भारतीय मरुस्थल हैं वो पाकिस्तान की सीमा के सहारे कच्छ की खाड़ी से लेकर पंजाब तक फैला हुआ है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, रेखीय लंबवत यानी पवनावर्ती बालू के स्तूपों का सौर महोदय ने कितने भागों में विभाजन किया है? सौर महोदय ने कितने भागों में विभाजित किया है? इसे किया गया है तीन भागों में विभाजित। कितने भागों में? तीन भागों में। नेक्स्ट, किस बालू का स्तूप की आकृति महिलाओं के बालों की पिन से मिलती जुलती है? कौन से बालू का स्तूप है जिनकी महिलाओं की आकृति महिलाओं के बालों की पिन की मिलती जुलती है? ऐसी आकृति है पैराबोलिक जो बालू का स्तूप होते हैं उनकी आकृति होती है महिलाओं के बालों के पिन के समान। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, टीबो का अपरदन रोकने में प्रयोग की जाने वाली वनस्पति है। टीबो का जो अपरदन है उसको रोकने के लिए जो प्रयोग की जाती है उस वनस्पति का है वो हो जाएगी हमारी कुमटा, कुमटा। नेक्स्ट, राज्य में सर्वाधिक लवणीय मिट्टी पाई जाती है। राज्य में सर्वाधिक लवणीय मिट्टी कहाँ पाई जाती है? सर्वाधिक लवणीय मिट्टी पाई जाती है बाड़मेर व जालोर में। कहाँ पाई जाती है? बाड़मेर व जालोर में पाई जाती है। नेक्स्ट, भाकर की पहाड़ियां सिरोही के किस क्षेत्र में पाई जाती हैं? जो भाकर की जो पहाड़ियां हैं सिरोही के किस क्षेत्र में पाई जाती हैं? ये पाई जाती हैं पूर्वी सिरोही क्षेत्र में। कहाँ पाई जाती हैं? पूर्वी सिरोही क्षेत्र में। नेक्स्ट, अर्ध शुष्क मैदान के किस प्रदेश की पश्चिम एवं पूर्वी सीमा क्रमशः 25 सेंटीमीटर व 50 सेंटीमीटर समवर्षा वाला द्वारा विभाजित नहीं है? 25 से 50 सेंटीमीटर समवर्षा वाला विभाजित नहीं है, वो हमें बताना है। इसमें से कौन सा होगा? इसमें से हो जाएगा लूणी बेसिन है, शेखावटी प्रदेश है, नागौर उच्च भूमि है, घग्गर का जो मैदान है जो कि 25 से 50 सेंटीमीटर समवर्षा वाला विभाजित नहीं है। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बरखान नामक संरचनाएं अधिकतम मरुस्थल के किस भूभाग में पाई जाती हैं? जो बरखान नामक संरचना है वो कहाँ पर पाई जाती है मरुस्थल में अधिकतम? वो पाई जाती हैं उत्तरी पश्चिमी भाग के अंदर। कहाँ पाई जाती है? राजस्थान में उत्तरी पश्चिमी भाग में। नेक्स्ट, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन, कितना परसेंट है? दस पॉइंट इकतालीस परसेंट। कितना है? Ten point forty one percent हो जाएगा इसका सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, पश्चिमी क्षेत्र यानी नागौर में अधिकांशगत बालू का स्तूप पाए जाते हैं। नागौर में अधिकांशगत बालू का स्तूप कैसे पाए जाते हैं? यहाँ पाए जाते हैं अनुप्रस्थ प्रकार के बालू का स्तूप पाए जाते हैं। कहाँ पर? पश्चिमी क्षेत्र नागौर के अंदर। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। आपको अच्छा लगे वीडियो तो प्लीज लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.